अगर शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ न्याय नहीं होगा तो फिर मजबूरी में बिहार के युवा शिक्षक अभ्यर्थी और तमाम अभ्यर्थी, तमाम स्टूडेंट्स किसी भी पार्टी, किसी भी नेता को वोट नहीं देंगे। तो इसलिए APPEARING में आप मौका दीजिए, आप STET APPEARING में मौका दीजिए, 22-24 वाले को भी मौका दीजिए, क्योंकि आप हड़बड़ी दिखा रहे हैं, शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ आप अन्याय कर रहे हैं। लाखों शिक्षक अभ्यर्थी आज नाराज है। हम सरकार से ये मांग कर रहे हैं, खासकर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से ये मांग कर रहे हैं, उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी जी और विजय कुमार सिन्हा जी से ये मांग कर रहे हैं कि BPSC TRE 2.0 का Supplementary result जारी करवाइए। कि उप मुख्यमंत्री जी को हम सलाह दे रहे हैं कि आप जो 1 लाख 2 लाख वैकेंसी निकाले अभी तक 2 लाख, और फिर जो वैकेंसी निकाल रहे हैं, अगर आप TRE 2.0 का Supplementary result जो 14 से 20 हजार के आसपास आना है, अगर Supplementary result आप नहीं देते हैं तो ये जो TRE 1, TRE 2, TRE 3 तक जो आप बहाली कर रहे हैं, TRE 3 भी, तो उस पर पानी फिर जाएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं Dileep कुमार। दोस्तों, BPSC TRE 2.0 का Supplementary result जारी नहीं किया गया। TRE 3 का फॉर्म कब से भराया जाएगा, उसकी परीक्षा कब होगी, इसकी घोषणा कर दी गई है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने 13 जनवरी को खुद गांधी मैदान से कहा था कि TRE 2.0 का जो थोड़ा बहुत रिजल्ट बचा है, यानी Supplementary result, जल्द जारी कर दिया जाएगा। फिर उसके बाद Supplementary result जारी नहीं होना बिहार के मुख्यमंत्री जी की बातों की अवहेलना है। तो ऐसा आखिर क्यों किया गया है? TRE 1 का सीट बचाकर TRE 2 में आप जोड़ दे रहे हैं, TRE 2 का आप Supplementary result नहीं निकाल रहे हैं और वही सीट फिर TRE 3 में जोड़कर नई वैकेंसी निकाल रहे हैं। तो ये आंकड़ों का खेल जो खेला जा रहा है शिक्षक भर्ती के नाम पर, तो इसको अभ्यर्थी समझ रहे हैं। बिहार के लाखों शिक्षक अभ्यर्थी और बिहार की जनता इस बात को समझ रही है। और हम तो सरकार को सलाह दे रहे हैं, बिहार सरकार को सलाह दे रहे हैं, बिहार के मुख्यमंत्री जी, बिहार के उप मुख्यमंत्री जी को हम सलाह दे रहे हैं कि आप जो 1 लाख 2 लाख वैकेंसी निकाले अभी तक 2 लाख, और फिर जो वैकेंसी निकाल रहे हैं, अगर आप TRE 2.0 का Supplementary result जो 14 से 20 हजार के आसपास आना है, अगर Supplementary result आप नहीं देते हैं तो ये जो TRE 1, TRE 2, TRE 3 तक जो आप बहाली कर रहे हैं, TRE 3 भी, तो उस पर पानी फिर जाएगा और जो श्रेय आपको मिलना चाहिए वो श्रेय नहीं मिल पाएगा। ये 2 लाख और 2.5 लाख नौकरी देकर भी आपको वो श्रेय नहीं मिल पाएगा जितना श्रेय आपको मिलना चाहिए। इसलिए हम सरकार से ये मांग कर रहे हैं, खासकर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से ये मांग कर रहे हैं, उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी जी और विजय कुमार सिन्हा जी से ये मांग कर रहे हैं कि BPSC TRE 2.0 का Supplementary result जारी करवाइए। अगर Supplementary result जारी नहीं होगा तो TRE 3 vacancy का भी कोई फायदा, कोई श्रेय सरकार को नहीं मिलेगा, क्योंकि बिहार के लाखों शिक्षक अभ्यर्थी आक्रोशित है, नाराज है।
क्योंकि एक व्यवस्था रहनी चाहिए। एक ही बहाली में अलग अलग व्यवस्था क्यों, भेदभाव क्यों? ईबीसी बीसी वेलफेयर डिपार्टमेंट का Supplementary result जारी हुआ, शिक्षा विभाग का Supplementary result जारी क्यों नहीं हुआ? तो एक ही बहाली में अलग अलग बात क्यों? TRE 1 का Supplementary result जारी हुआ, TRE 2 का बीसी ईबीसी वेलफेयर का जारी हुआ, फिर शिक्षा विभाग का क्यों नहीं Supplementary result जारी हो रहा है? तो एक ही बहाली में अलग अलग बात क्यों? तो लाखों शिक्षक अभ्यर्थी आहत हैं और सरकार से नाराज है। रिजल्ट भले Supplementary result 20,000 के आसपास आना है, लेकिन ये जो सरकार का रवैया है, शिक्षा विभाग का रवैया है, उससे बिहार के लाखों शिक्षक अभ्यर्थी नाराज हैं। और TRE-3 vacancy का भी कोई फायदा सरकार को नहीं मिलेगा, कोई श्रेय सरकार को नहीं मिल पाएगा अगर BPSC TRE 2.0 का Supplementary result जारी नहीं होता है तो। इसलिए हम सरकार से ये मांग कर रहे हैं TRE 2.0 का Supplementary result जारी कीजिए। और TRE-3 का भी जो वैकेंसी आप निकाल रहे हैं, जिसकी घोषणा हो चुकी है, फॉर्म भरने का डेट, परीक्षा की तिथि, सबकी घोषणा आज हो गई। तो हम सरकार से ये कहना चाहते हैं, आपने STET का फॉर्म निकलवाया, आपने पहले से कहा था कि मार्च में उसकी परीक्षा होगी STET की, और TRE-3 में वो लोग अपीयर होंगे, तो TRE-3 में वो लोग कैसे अपीयर होंगे अब आप बताइए। या तो STET appearing में आप मौका दीजिए, TRE-3 में STET appearing में फॉर्म भरने का मौका दीजिए, या STET आप पहले करवा लीजिए, नहीं तो फिर लाखों शिक्षक अभ्यर्थी वंचित हो जाएंगे TRE-3 से। और 22-24 जो डीएलएड सेशन है उसका भी आपने कहा था, शिक्षा विभाग के अधिकारियों ने कहा था कि डीएलएड 22-24 का जो है समय पे परीक्षा हो जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा और TRE-3 में ये लोग शामिल होंगे। तो वो कैसे अब शामिल होंगे? 22-24 सेशन वाले जो डीएलएड वाले हैं वो कैसे शामिल होंगे TRE-3 में? तो सरकार को इतनी हड़बड़ी क्यों है? क्या शिक्षा विभाग में ही सिर्फ वैकेंसी है, स्वास्थ्य विभाग में नहीं है? लाइब्रेरियन की वैकेंसी 15 साल से नहीं आई, क्यों नहीं लाइब्रेरियन की वैकेंसी निकाली जा रही है? स्वास्थ्य विभाग में क्यों नहीं वैकेंसी आ रही है? बीटेक वालों के लिए क्यों नहीं वैकेंसी आ रही है? नर्स, इंजीनियर, डॉक्टर, इस सब की वैकेंसी क्यों नहीं आ रही है? तो एक प्रक्रिया होती है कोई भी बहाली की। आप इतनी हड़बड़ी दिखा रहे हैं शिक्षक भर्ती में, लाखों शिक्षक अभ्यर्थी को फॉर्म भरने का ही मौका नहीं मिल रहा है। तो TRE-3 में आप अपीयरिंग में मौका दीजिए, डीएलएड अपीयरिंग में दीजिए 22-24 सेशन को, सी, उसके बाद STET appearing में दीजिए आप, क्योंकि STET तो आप ही करवा रहे हैं और STET आपने कहा था कि TRE-3 में ये लोग शामिल होंगे, तो आप तो पहले कहते हैं अगस्त में परीक्षा होगा, अभी आप फरवरी में ही वैकेंसी निकाल दिए, तो इसमें अभ्यर्थियों की क्या गलती है? तो इसलिए अपीयरिंग में आप मौका दीजिए, आप STET appearing में मौका दीजिए, 22-24 वाले को भी मौका दीजिए, क्योंकि आप हड़बड़ी दिखा रहे हैं, शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ आप अन्याय कर रहे हैं। लाखों शिक्षक अभ्यर्थी आज नाराज है। हम सरकार से ये मांग कर रहे हैं कि BPSC TRE 2.0 का Supplementary result जारी किया जाए और या तो STET पहले करवा लिया जाए या STET appearing में TRE-3 में फॉर्म भरने का मौका दिया जाए, 22-24 डीएलएड वाले को भी इसमें मौका दिया जाए। अगर ऐसा नहीं होता है तो बिहार के लाखों शिक्षक अभ्यर्थी सरकार से नाराज हैं और और भी नाराज हो जाएंगे। और डोमिसाइल क्यों नहीं आप लागू कर रहे हैं? पहले तो जो लोग विपक्ष में थे डोमिसाइल को लेकर आंदोलन कर रहे थे, आज वो सरकार में आ गए हैं, तो क्यों नहीं शिक्षक बहाली TRE-3 में डोमिसाइल लागू किया जा रहा है? डोमिसाइल लागू कीजिए। जब विपक्ष में थे तो आप आंदोलन कर रहे थे, अब सरकार में आ गए हैं तो आप डोमिसाइल लागू कीजिए। हम सरकार से ये मांग कर रहे हैं शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ न्याय हो। अगर शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ न्याय नहीं होगा तो फिर मजबूरी में बिहार के युवा शिक्षक अभ्यर्थी और तमाम अभ्यर्थी, तमाम स्टूडेंट्स किसी भी पार्टी, किसी भी नेता को वोट नहीं देंगे और नोटा बटन दबाएंगे।